हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटोर। स्वागत करता हूं आपका आपके ही अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है 100% क्वालिटी और फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। अगर आप लोग cbse बोर्ड से, दिल्ली बोर्ड से, यूपी बोर्ड से, बिहार बोर्ड से, राजस्थान बोर्ड से, तो यहां पर आप लोग पढ़ सकते हैं एकदम फ्री। साथ ही साथ आप लोगों को मिल जाते हैं यहाँ पर ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस, जिनकी मदद से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं क्वेश्चंस की और अच्छे अच्छे मार्क्स लेके आप सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर अगर आप लोग हमारे ई बुक्स या E-Notes को अवेल करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। सर आज के इस लेक्चर में हम लोगों को पढ़ना क्या है? आज के इस लेक्चर में हम लोग समझेंगे class 10th mathematics polynomial chapter number 2 की exercise 2.2 का क्वेश्चन नंबर 1। मतलब सर सिर्फ आज इस लेक्चर में exercise 2.2 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट सॉल्व होगा क्या? जी हाँ, बिल्कुल क्वेश्चन नंबर फर्स्ट सॉल्व होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करेंगे। सर उससे भी पहले थोड़ा सा बता तो दीजिए कि ये जो चैप्टर चल रहा है तो सर ये कैसे क्या शुरू हुआ और कैसे क्या सर इसको खत्म करने का प्रोसीजर है। तो मैंने बताया कि सर जब हम लोगों ने शुरू किया था chapter 2 जिसका नाम है पॉलिनोमियल, तो पॉलिनोमियल शुरू करते टाइम पे हम लोगों ने मतलब ही समझ लिया था चैप्टर का कि पॉली का मतलब होता है मेनी और नोमियल का मतलब होता है टर्म्स, जिसमें बहुत सारे टर्म्स होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं हमारा पॉलिनोमियल। अब सर पॉलिनोमियल शुरू तो हो गया, हम लोग वैसे भी आए थे क्लास 9 से, लेकिन जब आपने पढ़ाया तो सर क्लास 9th में तो क्या पढ़ा था वो तो याद नहीं, लेकिन क्लास 10th में पूरा 9th पता चल गया कि 9th में पढ़ा क्या होगा। वाह सर, मतलब जब पॉलिनोमियल शुरू हुआ तो उसके अंडर में सर हम लोगों ने पहले इंट्रोडक्शन समझा, इंट्रोडक्शन में सर वेरिएबल समझा, कांस्टेंट समझा, टर्म समझा और एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन समझा, फिर पॉलिनोमियल समझा। पॉलिनोमियल के बाद सर हमने जीरो समझे, वैल्यू समझी, टाइप्स ऑफ पॉलिनोमियल समझा। टाइप्स ऑफ पॉलिनोमियल में सर मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल, फिर types of polynomial on the basis of degree of polynomial, फिर डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल को भी समझा था, फिर linear polynomial, quadratic polynomial, cubic polynomial, biquadratic polynomial जिसको हम क्वार्टिक भी कहते हैं, कांस्टेंट पॉलिनोमियल, जीरो पॉलिनोमियल। वो चीजें खत्म हो गई। वो चीजें खत्म होने के बाद फिर आपका लेक्चर नंबर 2 देखा, वो तो और ही बढ़िया था sir, geometrical meaning of zeros of the polynomial. उसमें सर आपने हमें ये बताया कि जैसे कैसे कैसे लीनियर का और कैसे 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 क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का ग्राफ बनता है, है ना, कार्टेशियन प्लेन पर। अच्छा सर, सर ये देखा गया कि एक लीनियर पॉलिनोमियल का एक ही लाइन बन रही है, वो स्ट्रेट लाइन जो सर एक्स एक्सिस को एक ही पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है। सर वो चीज भी हमें बस गई थी, और जो वो एक पॉइंट इंटरसेक्ट कर रही थी उसको हम लोगों ने बोल दिया था जीरो ऑफ पॉलिनोमियल। ठीक है, उसके बाद सर हम लोगों ने शुरू किया था अपना क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के अंडर हम लोगों ने तीन कंडीशन देखी जहां पर डिस्क्रिमिनेंट चेंज हो रहा था तीन बार, मतलब b square minus four A C is less than zero, equal to zero और ग्रेटर देन जीरो। तो वो बातें भी सर हमें बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गई। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल खत्म हो गया। अब आया सर नेक्स्ट लेक्चर जिसमें हम लोगों ने रिलेशनशिप समझा। किसका sir? Relationship between zeros and coefficient of a polynomial. तो सर जब हम लोगों ने रिलेशनशिप समझा, क्योंकि ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है इसलिए फिर से मैं आप लोगों को थोड़ा बता देता हूं, रिवाइज करवा देता हूं कि सर जब हम लोगों ने रिलेशनशिप पढ़ा between zeros and coefficient of polynomial, और पॉलिनोमियल में कौन सा पॉलिनोमियल था सर हमारे पास? क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। ठीक है, तो यहां पर हम लोगों ने यह देखा कि जो हमारे पास जनरल फॉर्म होता है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का वो होता है a x square plus b x plus c, जहां पर अगर हम लोग बात करें ए की तो ए होता है हमारे पास coefficient of x square, b होता है हमारे पास कोफिशिएंट ऑफ एक्स और सी होता है हमारे पास कोफिशिएंट ऑफ किसका? सर ये कोफिशिएंट होता ही नहीं है, ये तो कांस्टेंट टर्म होता है, कांस्टेंट टर्म। उसके बाद यहां से हम लोगों ने देखा था दो चीजें, एक तो देखा था सम ऑफ जीरोस जिसको हम लोगों ने बोला था अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस का बी बाय ए, और ये बी और ए आपके क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के ही लोग हैं। ठीक है सर। सर उसके बाद हम लोगों ने समझा था प्रोडक्ट ऑफ जीरोस को, उसमें सर हम लोगों ने समझा अल्फा बीटा बराबर सी बाय ए। सर ये सी और ए क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के ही लोग हैं। ठीक है सर, तो ये दोनों चीजें समझने के बाद सर हमने क्या समझा, अब हम लोगों ने क्वेश्चंस करना चाहा। तो क्वेश्चंस में सर हमारे पास जो पहला क्वेश्चन आ रहा है वो सर ये है, एक एक करके हम लोग क्वेश्चन को समझ लेंगे। तो चलो हम लोग एक एक क्वेश्चन को यहां पर लिखेंगे। क्या क्वेश्चन पूछ रहा है वो अपन से देख लेते हैं।
सर क्वेश्चन पूछ रहा है find the zeros of the following quadratic polynomials. ठीक है, अपने को जीरो फाइंड करने क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के। अब जीरोस बोले तो अल्फा और बीटा, ठीक है, एंड वेरीफाई, अपने को वेरीफाई भी करना है क्या, relationship between zeros and the coefficient. ठीक है, कर लेंगे, जीरोस और कोफिशिएंट का रिलेशनशिप भी हम लोग फाइंड कर लेंगे। सर पहला क्वेश्चन करें क्या, चलो करते हैं। पहला क्वेश्चन है x square minus two x minus eight, x square minus two x minus eight. ठीक है सर, सबसे पहले तो हम लोग इसको कंपेयर कर रहे हैं काय के साथ। सबसे पहले हम लोग इसको कंपेयर कर रहे हैं sir a x square plus b x plus c के साथ। ठीक है, करो। जब सर हम लोगों ने इसको a x square plus b x plus c के साथ कंपेयर किया तो सर हमारे पास जो वैल्यू आई, ए की वैल्यू आई वन, सर बी की वैल्यू आई हमारे पास माइनस का टू, और सर सी की वैल्यू आई हमारे पास माइनस का एट। सर ए की वैल्यू आ गई वन, बी की वैल्यू आ गई माइनस टू, सी की वैल्यू आ गई हमारे पास माइनस का एट। सर ये वैल्यू आने के बाद अब सर हमें क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को उठाना पड़ेगा। ये लो उठाया, x square minus two x minus eight. उसके बाद सर हम लोगों को इसको क्या करना पड़ेगा, स्प्लिट करना पड़ेगा इसके मिडिल टर्म को। तो कैसे करते हैं सर, कुछ भी नहीं है, ये वन उठाओ और सर ये एट उठाओ। सर एट वन जा कितना हो जाएगा हमारे पास, एट हो जाएगा। सर एट के निकालो प्राइम फैक्टर्स, ठीक है, एट के निकालो प्राइम फैक्टर्स, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर और ये टू वन जा टू। अब बहुत ज्यादा ध्यान से आप लोग बात को समझना। ये था हमारा क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। अब हमारे पास तीन फैक्टर्स हैं, इन तीन फैक्टर से हमें ये वाला फैक्टर चाहिए है, इन तीन फैक्टर से हमें ये वाला टर्म चाहिए माइनस टू। तो मैंने क्या सोचा, मैंने सोचा इन दोनों से मैं एक नंबर बनाऊंगा फोर, और फोर और टू मेरे एक ऐसे नंबर होंगे क्योंकि मैं जब इनको माइनस प्लस करूंगा तो मेरे को माइनस टू आना चाहिए। तो अब मेरे को इसको क्या करना पड़ेगा, इसको करना पड़ेगा मेरे को सेट। अब सेट में किस तरीके से करूंगा वो समझना। मैं यहां पर लिख रहा हूं एक्स स्क्वायर, ठीक है, एज इट इज जैसा लिखा हुआ है वैसा, माइनस का साइन मैं एज इट इज लगा रहा हूं, ठीक है। सर मेरे को अब ब्रैकेट के अंदर पर लाना है टू, तो मैं फोर में से टू को माइनस कर रहा हूं, फोर माइनस टू, और ये लगा दिया एक्स, और ये लगा दिया मैंने इनका माइनस का एट, ठीक है। फोर और टू को जब मैं माइनस करूंगा तो मेरे पास टू आ जाएगा, आ जाएगा सर। तो ऐसे मैंने काम किया, ठीक है सर। सर अब आगे की बात को समझो, ये लगाया मैंने एक्स स्क्वायर, ये किया मैंने माइनस का फोर एक्स और ये लगाया मैंने प्लस का टू एक्स माइनस का एट। अब एक बार स्टेप को चेंज चेक करना, माइनस का फोर एक्स प्लस का टू एक्स माइनस का टू एक्स होता है क्या? होता है सर। माइनस का फोर एक्स प्लस का टू एक्स माइनस का टू एक्स होता है। अब यहां से लेकर यहां तक का लोग ले लो, ले लिया सर। सर इन दोनों में से x कॉमन आ रहा है, मैंने बोला निकालो x, अंदर कितना बचेगा? बोले सर अंदर बचेगा x माइनस का फोर। ठीक है सर, इन दोनों में से कॉमन आ रहा है टू, तो टू निकालो, अंदर कितना बचेगा? बोला सर x माइनस फोर। अब ध्यान से देखो, x माइनस फोर बन रहा है, x माइनस फोर बन रहा है, मतलब समझ लेना कि ये जो स्प्लिटिंग करिए ये बिल्कुल बढ़िया करिए, ये बिल्कुल सही करिए। ठीक है सर। सर अब x माइनस फोर इसमें से और x माइनस फोर इसमें से निकाल रहा हूं कॉमन। अब सर क्या बचेगा? मैंने बोला x प्लस टू बचेगा। ठीक है सर। सर इधर से हम लोगों के पास ये आया, ठीक है, फिर सर ये आया, फिर सर ये आया और फिर सर ये आ गया। अभी और क्या बचा है सर? मैंने बोला जीरो के साथ इक्वेट भी तो करना पड़ेगा ना, तो x माइनस फोर को जब आपने जीरो के साथ इक्वेट करा और x प्लस टू को जब आपने जीरो के साथ इक्वेट करा तो देखो x की क्या वैल्यू आ गई, x की वैल्यू आ गई सर फोर और x की क्या वैल्यू आ गई, x की वैल्यू आ गई सर माइनस का टू। ठीक है सर, ये हो जाएगा मेरे पास अल्फा और सर ये हो जाएगा मेरे पास बीटा। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया सर। अब सर आगे की बात कर लेते हैं। अब सर अगर आगे चलना है तो सर हमें क्या वेरीफाई करना है? जीरोस तो हम लोगों ने निकाल लिए इसके कि जीरोस कौन कौन से आ गए। जीरोस बोले थे अल्फा बीटा, वो तो आ गए। अब वेरीफाई करना है relationship between the zeros and the coefficient. ठीक है सर, करके देते हैं। चलो अब जब मैं वेरीफाई करने पे आया तो मेरे को सबसे पहले क्या आया कि मेरे को क्या निकालना पड़ेगा, सम ऑफ जीरोस निकालना पड़ेगा। सम ऑफ जीरोस फाइंड करने पड़ेंगे। तो सम ऑफ जीरोस कितना हो जाएगा मेरे पास, हो जाएगा अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस का बी बाय ए, है ना। और माइनस के बी बाय ए को अगर ऐसे नहीं लिखना तो आप लोग क्या लिख सकते हो, माइनस का coefficient of x upon coefficient of x square. ठीक है sir. Sir alpha plus beta, sir alpha मेरे पास है फोर और सर बीटा है मेरे पास माइनस का टू, तो अल्फा मेरे पास है फोर माइनस का टू बराबर माइनस लगा हुआ है सर, और सर बी कितना है मेरे पास माइनस का टू और सर ए कितना है मेरे पास वन। अब सर वेरीफाई करके देख लेता हूं, सर ये हो गया four plus minus minus two, क्या ये सर बराबर आ रहा है मेरा प्लस टू के, क्योंकि ये माइनस और माइनस हो जाएगा मेरे पास कितना, प्लस का टू। तो हाँ सर टू बराबर टू आ तो रहा है सर, ये वेरीफाई हो गया सर। सम ऑफ जीरो तो मेरे पास क्या हो गया सर, वेरीफाई हो गया। एक सम ऑफ जीरो मैंने क्या कर लिया सर, फाइंड कर लिया। देखो सम ऑफ जीरो हम लोगों ने क्या कर लिया, फाइंड कर लिया। अब हमारे पास क्या है सर, अब हमारे पास है प्रोडक्ट ऑफ जीरो, ठीक है। तो अब हम निकाल रहे हैं हमारा प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। अब प्रोडक्ट ऑफ जीरो क्या ऐसे निकलेगा सर, अल्फा बीटा बराबर कितना हमारे पास, सी बाय ए, ठीक है। अब सर अल्फा कितना है हमारे पास, तो मैंने बोला कि अल्फा है हमारे पास माइनस का फोर, नहीं सर फोर, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास फोर, और बीटा कितना है हमारे पास माइनस का टू, बराबर सी कितना है सर हमारे पास, सी है सर हमारे पास माइनस का एट, और सर ए कितना है हमारे पास वन। अच्छा सर ये सी बाय ए को हम लोग और भी कुछ बोल सकते हैं, मैंने बोला बोल सकते हैं constant term upon coefficient of x square बोल सकते हो। तो सर ये जब मल्टीप्लाई होगा तो सर माइनस एट बराबर माइनस एट आ गया, मतलब सर यहां पर क्या हो गया कि ये वेरीफाई भी हो गया, हेंस वेरीफाइड लिख देना लास्ट में, है ना, हेंस वेरीफाइड। बस सिंपल था, वेरिफिकेशन भी कर दिया यहां पर और जीरोस भी निकाल दी। ठीक है सर, समझ में आ गया। एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, तो हम लोग सेकंड क्वेश्चन की ओर चले। इजी था। यहां पर वेरिफिकेशन का मतलब है कि यहां पर आप लोगों ने बता दिया कि जो आपका जीरोस आए हैं वो बिल्कुल करेक्ट आए हैं इसके हिसाब से, ठीक है। तो एक तरीके से हम लोगों ने फर्स्ट क्वेश्चन तो बढ़िया तरीके से कर लिया। अब चलते हैं हम लोग सेकंड क्वेश्चन की ओर, four S square minus four S plus one. चलिए चलते हैं। फोर एस स्क्वायर, अब जो सेकंड क्वेश्चन है वो है four S square minus four S plus one.
कंफ्यूज मत होना, जब अब आपको x दे रहा था, अब x ना देके अब आपको s दे रहा है। सेम काम करना है, काम तो बिल्कुल सेम करना है, काम में कुछ भी नहीं करना। सबसे पहला काम क्या करते थे अपन लोग, इसको कंपेयर करते थे a x square plus b x plus c से। तो अब अपन लोग कैसे, कैसे कंपेयर करेंगे, a s square plus b s plus s c से, ठीक है ना। कैसे कंपेयर करेंगे, a x square plus b x plus c से। तो अपने पास ए कितना आ जाएगा सर, ए तो अभी भी फोर ही है, बी अभी भी माइनस फोर ही है, और सर सी हमारे पास वन है, ठीक है। अब हम लोग क्या करते थे, अब हम लोग उठाते थे इक्वेशन को, उठाया फोर एस स्क्वायर माइनस का फोर एस प्लस का वन, फिर हम लोग इस फोर का और इस वन का क्या करते थे, मल्टीप्लाई। फोर वन जा कितना हो जाता था, फोर हो जाता था, ठीक है, तो फोर हो गया हमारे पास। अब उस फोर का क्या लेना है अपने को, प्राइम फैक्टर्स लेने हैं। Sir two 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 one, two और टू सर फोर हो गया हमारे पास, ठीक है भैया, टू और टू हो गया हमारे पास फोर। अब ध्यान से समझना, four s square minus two s minus two s plus one. Sir ये क्या किया, तो मैंने बोला कि अपने पास टू और टू फैक्टर्स आए, हाँ सर आए, तो उसी टू को मैंने कुछ ऐसे लिखा, मैंने ये लगाया माइनस का, ठीक है सर फोर को आपने लिखा टू प्लस टू, क्योंकि टू और टू फोर हो जाता है, ठीक है, और लगा दिया एस, और ये हो गया प्लस वन। मैं एक स्टेप आगे चला गया था, कोई दिक्कत नहीं है, एक स्टेप पीछे आ गया। फोर एस स्क्वायर माइनस का टू एस माइनस का टू एस प्लस का वन। अब सर अगर मैं इधर से लेकर इधर तक में ध्यान दूं तो मेरे पास क्या कॉमन आ रहा है, टू एस कॉमन आ रहा है, तो टू एस मैंने निकाला कॉमन, अंदर कितना बचेगा सर, टू में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं जो मेरे पास फोर आए, सर टू टू जा फोर, और एस एक निकल चुका, एक और मल्टीप्लाई करूं ताकि मेरे पास एक एस स्क्वायर आ जाए, तो ये हो गया टू एस। अब जब दोनों का आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको फोर एस स्क्वायर मिल जाएगा, ठीक है, माइनस टू एस आपके पास कॉमन आ गया तो अंदर कितना बचेगा, वन बचेगा। क्लियर हो गया सर। सर अब इधर में से क्या कॉमन आ रहा है, मैंने बोला आपको माइनस का वन निकालना पड़ेगा। बोले सर वन तो अवेलेबल ही है, लेकिन अपन लोग माइनस क्यों निकाल रहे हैं सर? अब उसके पीछे का रीजन समझो। इस आधे पार्ट को मैं इधर सॉल्व करके बता रहा हूं, फिर मैं आपको रब कर दूंगा वो पार्ट। माइनस का टू एस प्लस का वन, माइनस का टू एस प्लस का वन। अब यहां पर अपने को क्या कॉमन निकालना है, अगर अपने को इस टू एस को पॉजिटिव बनाना है, सर टू एस को हम पॉजिटिव बना क्यों रहे हैं? इस टू एस को पॉजिटिव बनाने का रीजन ये है कि यहां पर जो टू एस है वो देखो आप लोग सर पॉजिटिव है, तो यहां पर ये नेगेटिव रह के क्या करेगा, इसलिए हम लोगों ने सोचा इसका माइनस साइन हम कॉमन निकालेंगे। लेकिन सर इस प्लस के पास तो माइनस है ही नहीं, मैंने बोला इस प्लस के पास माइनस है, इस प्लस के पास माइनस है, इसको हम ऐसा लिखेंगे two s minus minus one, हाँ सर है। अब माइनस साइन कॉमन निकल सकता है, निकल सकता है सर। अब अंदर कितना बचेगा, बोले सर टू एस बचेगा और माइनस का वन बचेगा। समझ में आई बात? समझ में आ गई सर। तो बस ऐसे ही हम लोग क्या करते हैं, इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अब सर जब हम लोगों ने इस क्वेश्चन को और आगे फर्दर सॉल्व करना चाहा तो माइनस साइन निकल लिया आप बाहर, है ना, और सर कुछ भी कॉमन नहीं निकल रहा, मतलब वन निकल रहा है, तो ये हो गया टू एस माइनस का one. Sir two s minus one, two s minus one आ गया, तो अब हमारे पास एक और क्या बचेगा, टू एस माइनस वन। आप लोग ऐसे समझो इसमें से और इसमें से क्या कॉमन आ रहा है, बोले sir two s minus one common आ रहा है, तो अंदर कितना बच जाएगा, टू एस माइनस वन बच जाएगा। अब सर ये खत्म हो गया क्या? मैंने बोला नहीं, अभी जीरो के साथ इक्वेट करना है, इसका बाकी है। तो सर जीरो के साथ इक्वेट करते हैं, टू एस माइनस वन और टू एस माइनस वन बराबर जीरो बराबर जीरो। सर यहां पर हम इसको यहां ले गए तो सर ये हो गया टू एस बराबर वन और सर एस बराबर वन बाय टू। अच्छा सर ठीक है, एस की वैल्यू सर आ गई एक वन बाय टू, सर ये हो जाएगी हमारे पास अल्फा, ठीक है। सर ये माइनस का वन गया राइट साइड में तो हो गया सर टू एस बराबर वन और सर एस बराबर वन बाय टू, ठीक है। तो सर ये हो जाएगा हमारे पास बीटा। सर ये हो गया अल्फा, ये हो गया बीटा। अब सर काम क्या है, मैंने बोला अब हमारे पास जीरोस तो आ गए, अब हम वेरीफाई कर लेते हैं। अब जो वेरीफाई होता है तो वो कैसे होता है सर, आसान तो है, सम ऑफ जीरोस बराबर अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस का बी बाय ए, ठीक है सर। सर माइनस का बी बाय ए बोलो, या सर हम लोग ऐसा बोले माइनस का कोफिशिएंट ऑफ, माइनस का coefficient of x square, sir x square नहीं, माइनस का कोफिशिएंट ऑफ एक्स, क्योंकि सर ए नहीं है बी है, तो माइनस का coefficient of x upon minus का कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, ठीक है सर, वो भी ठीक है। अब अल्फा और बीटा कहां कहां पर है, अल्फा वन बाई टू है, बीटा वन बाई टू है। तो देखो अल्फा की जगह मैंने रखा सिंपल सा वन बाई टू, बीटा की जगह पे रखा मैंने सिंपल सा वन बाई टू, बराबर माइनस लगाया, बी कितना है मेरे पास, बी है सर मेरे पास माइनस का फोर, और सर ए कितना है मेरे पास, ए है सर मेरे पास फोर, ठीक है। सर एक बात बताओ, वन बाई टू और वन बाई टू कितना होगा? मैंने बोला आधा और आधा कितना होगा, बोले सर एक। सर लेकिन वो मैथ्स के हिसाब से बताओ ना, मैंने बोला टू कॉमन है, हाँ सर, तो एलसीएम लेने की जरूरत नहीं है, न्यूमरेटर ऐड कर सकते हैं। तो जब हम लोगों ने न्यूमरेटर को ऐड किया तो ये देखो ये कितना हो रहा है, minus minus plus four by four. इसमें से देखें अगर हम लोग तो वन और वन हो गया टू बाय टू बराबर फोर बाय फोर।
टू से टू कट गया वन बचा, फोर से फोर कटा वन बचा, वन बराबर वन, ठीक है। ये हो गया हमारे पास क्या, ये प्रूव हो गया हमारे पास। क्लियर हो गई बात कि सम ऑफ जीरोस बराबर है। अब हम लोग देख रहे हैं हमारे प्रोडक्ट ऑफ जीरोस को, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस को। अब प्रोडक्ट ऑफ जीरोस हमारे पास कितने हैं, अल्फा बीटा बराबर कितना होता है, सी बाय ए। अब ध्यान से देखो अल्फा कितना है और बीटा कितना है, अल्फा वन बाई टू है और बीटा भी वन बाई टू है, तो one by two multiply by हमारे पास कितना वन बाई टू बराबर सी कितना है हमारे पास, सी है सर वन और सर ए है हमारे पास फोर। तो सर ये देखो वन बाय फोर बराबर वन बाय फोर, ये भी वेरीफाई हो गया सर, ये भी क्या हो गया सर, ये भी हमारे पास वेरीफाई हो गया, ठीक है। एक बार जल्दी से देख लो, देख लो थोड़ा जल्दी से तो आगे बढ़े। हो गया, वेरीफाई हो गया, मतलब अपन बिल्कुल सही थे ना? हाँ सर बिल्कुल सही थे अपन लोग। चलो ये हो गया हमारे पास सेकंड क्वेश्चन, तो सेकंड क्वेश्चन भी हम लोगों ने कर लिया। अब करते हैं सर हम लोग थर्ड क्वेश्चन। क्या दिया है, six x square minus three minus seven x, six x square. अब क्या दिया हुआ है सर थर्ड वाला, six x square minus three minus seven x. आप लोग थोड़ा सा ट्राई करो इसको, थोड़ा जल्दी, थोड़ा बहुत तो एटलीस्ट आप लोग क्या कर सकते हो, ट्राई कर सकते हो। एक बार थोड़ा बहुत ट्राई करके देखो बन रहा है क्या। हाँ सर बन जाएगा सर, वही करना है ना। देखो सर ऐसे सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, फोर्टी टू के प्राइम फैक्टर्स निकालने और सर फिर इसको अपने को क्या करना है, स्प्लिट करना है। मैंने बोला यही गलती मत करना, क्यों सर यही तो करते हुए आ रहे हैं, लेकिन उसकी कंडीशन क्या थी कि एक्स वाला टर्म बीच में था। ओ सर समझ गया समझ गया समझ गया सर, इसको पहले अपने को अरेंज करना पड़ेगा, इसको पहले अपने को अरेंज करना पड़ेगा in the form of a x square plus b x plus c. तो सर पहले अरेंज कर लेते हैं, सर हो गया six x square minus seven x minus three, ठीक है सर। अब हम लोग इसको कंपेयर कर रहे हैं a x square plus b x plus c के साथ। तो सर ए की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास सिक्स, बी की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास माइनस सेवन और सी की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास माइनस का थ्री। सर फिर जब हम लोग इसको कंपेयर करेंगे, कंपेयर तो कर लिया सर, ए बी सी आ गया। अब सर उठाओ इसको, मैंने बोला लो उठा लिया, six x square minus seven x plus three, sir plus three नहीं माइनस थ्री, ठीक है माइनस थ्री। अब सर वही काम जो आप बोल रहे हो, सिक्स थ्री सा हमारे पास कितना हो गया, एट्टीन हो गया। लो एट्टीन के सर निकालने अपने को प्राइम फैक्टर, टू नाइन जा सर टू से नहीं थ्री से, थ्री थ्री जा और थ्री वन जा। अब सर हमें इन नंबरों से क्या लेके आना है, सेवन लेके आना है। सर थ्री टू जा सिक्स, सिक्स और थ्री सर होता है नाइन, तो सर वो नहीं हो पाएगा। सर एक चीज से आ सकता है कि सर थ्री थ्री जा हो जाएगा नाइन, नाइन और टू हो जाएगा सर हमारे पास कितना, नाइन और टू को सर हम लोग जब माइनस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा सेवन, ठीक है, ठीक है सर। चलो देखते हैं, तो नाइन और टू से आ जाएगा हमारे पास सेवन। करके देखें, करके देखते हैं सर। सर ये हो जाएगा हमारे पास सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस का माइनस ऐसे एज इट इज लगा दिया। सर यहां पर हम लोगों ने लिखा नाइन माइनस टू और सर एक्स का एक्स लगा दिया, माइनस का थ्री लगा दिया। सर अब क्या करें, तो मैंने बोला देखो सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस का nine x minus minus plus का टू एक्स माइनस का थ्री। अब एक बार चेक कर लो, माइनस का नाइन एक्स प्लस का टू एक्स माइनस का सेवन देता है क्या, माइनस का नाइन एक्स प्लस का टू एक्स माइनस सेवन देता है क्या, देता है। अब यहां से लेकर यहां तक कॉमन क्या आ रहा है सर, यहां से लेकर यहां तक कॉमन आ रहा है सर थ्री एक्स, तो मैंने बोला निकालो थ्री एक्स कॉमन, अंदर कितना बचेगा सर थ्री टू जा सिक्स और सर एक एक्स निकाल लिया, एक एक्स बचेगा सर, माइनस का माइनस लगा दिया। सर थ्री में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करें जो सर नाइन आए, तो सर थ्री थ्री जा नाइन, और सर एक्स तो इसका ऑलरेडी निकाल ही चुके हैं। इसको चेक करना है तो चेक कैसे करते हैं, थ्री टू जा six x x x square minus का माइनस थ्री थ्री जा नाइन एक्स का एक्स, ठीक है। अब सर इधर से लेकर इधर तक क्या कॉमन आ रहा है सर, कुछ भी नहीं आ रहा कॉमन, तो मैंने बोला वन आ रहा है। अब वन जब आ रहा है कॉमन तो यहां पर हो गया two x minus three as it is. अब देखो आप लोगों को चेक करना है कि अगर आप लोग सही हो या गलत हो, तो देखो two x minus three, two x minus three correct है सर। अब two x minus three common निकाल लो, तो सर ये आ जाएगा थ्री एक्स प्लस वन। ठीक है सर, अब सर यहां से क्या करना है, जीरो से इक्वेट करना है। जल्दी से करके दिखाओ, जीरो से इक्वेट कितना आ रहा है जल्दी बताओ, बता रहे हो ना, जल्दी बताओ। निकाल के देखा सर, सर निकाला जब हम लोगों ने जीरो से इक्वेट करा तो हमारे पास थ्री बाई टू और minus one by three value आई। ठीक है, देखो ऐसे ही निकाला क्या, हाँ सर ऐसे ही निकाला सर, जीरो के साथ इक्वेट करा, ये माइनस थ्री हो गया सर, तो टू एक्स बराबर थ्री और सर एक्स बराबर थ्री बाई टू, सर ये हो गया हमारे पास अल्फा। सर जब हमने इसको इक्वेट करा तो सर इसको इक्वेट करने पर हमें पता चला कि सर ये हो गया हमारे पास थ्री एक्स प्लस वन बराबर जीरो। सर वन को अगर हम लोग राइट साइड में लेके जाएंगे तो थ्री एक्स बराबर माइनस का वन और एक्स बराबर माइनस का वन बाय थ्री, सर ये हो जाएगा हमारे पास बीटा। ठीक है, अब क्या करना रहता है सर अपने को, तो मैंने बोला अब अपने को करना रहता है वेरीफाई, क्योंकि जीरोस तो आप लोगों ने इसके क्या कर लिए, फाइंड कर लिए। जीरोस फाइंड करने के बाद अब सिर्फ वेरिफिकेशन बचता है। चलो सर वो भी कर ही लेते, किसका इंतजार कर रहे हैं, तो मैंने बोला हाँ ठीक है कर लेते हैं। सम ऑफ जीरोस बराबर, अच्छा एक बात ध्यान देना, ऐसे क्वेश्चंस बहुत आते हैं, इनको अपने को अरेंज करना रहता है, तो अरेंज करने अरेंज करने के लिए अपने को इसका स्टैंडर्ड फॉर्म पता होना चाहिए, और अपने को स्टैंडर्ड फॉर्म पता है इनका, है ना, a x square plus b x plus c. अब स्टैंडर्ड फॉर्म अगर पता है तो अपने लोगों ने माइनस सेवन को और माइनस थ्री को अरेंज कर लिया है ना, अरेंज करने पर हम लोगों को ए बी सी मिल गया। क्लियर हो गया, क्लियर हो गया। अच्छा सर एक बात और, जब ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो हम लोगों को अरेंज तो करना ही है, साथ ही साथ सर हमने जनरल फॉर्म ऑफ पॉलिनोमियल पढ़ा है कि सर उसमें जो पावर्स रहती है वेरिएबल की वो कैसी रहनी चाहिए सर, डिसेंडिंग ऑर्डर में रहनी चाहिए। डिसेंडिंग ऑर्डर बोले तो अरे वही बड़े से छोटा, बड़ा है पावर, फिर पावर ही नहीं है और फिर पावर वन है, ये तो नहीं चल पाएगा। पहले पावर टू है, फिर पावर वन है, फिर पावर नहीं है, ये चल जाएगा। समझ गए बात को? समझ गए सर। चलिए, sum of zeros is equals to alpha plus beta बराबर माइनस का बी बाय ए। माइनस का बी बाय ए बोलो या फिर क्या बोलो, हाँ सर याद है, माइनस का coefficient of x upon coefficient of x square. ठीक है, तो यहां पर जब हम लोगों ने अल्फा और बीटा को रखा, अल्फा आया हमारे पास थ्री बाय टू और बीटा आया हमारे पास माइनस का वन बाय थ्री।
और ये लगाया माइनस, बी अपने पास है माइनस का सेवन और ए है अपने पास सिक्स। ठीक है, अब ध्यान से समझना, यहां पर ये कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा three by two minus one by three बराबर, सर देखते हैं हमारे पास सेवन बाय सिक्स आता है या फिर नहीं आता। तो यहां पर जब हम लोगों ने इसका एलसीएम लिया, थ्री थ्री जा नाइन, टू वन जा टू अपॉन थ्री टू जा सिक्स बराबर सेवन बाय सिक्स, तो ये हो जाएगा हमारे पास सेवन बाय सिक्स बराबर सेवन बाय सिक्स। ये तो बिल्कुल सही है, ये तो हमारे पास बिल्कुल सही है। अब जब ये बिल्कुल सही है तो अब हम इसका फाइंड कर लेते हैं प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। क्या फाइंड कर लेते हैं? Product of zeros. अब sir product of zero find करने के लिए हमारे पास होता है अल्फा बीटा बराबर सी बाय ए। अब सर अल्फा हमारे पास है थ्री बाय टू, बीटा हमारे पास है माइनस का वन बाय थ्री। अल्फा है सर हमारे पास थ्री बाय टू और बीटा है सर हमारे पास माइनस का वन बाय थ्री बराबर सी बाय ए। सी है सर माइनस थ्री और ए है सर हमारे पास सिक्स। सर जब हम लोगों ने इसको चेक किया तो सर ये थ्री से ये थ्री कट गया, आ गया हमारे पास माइनस का वन बाय टू, और सर थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, ये आ गया हमारे पास माइनस का वन बाय टू। सर ये तो वेरीफाई हो गया, सेवन बाय सिक्स बराबर seven by six minus one by two बराबर minus one by two. Sum of zeros भी वेरीफाई हो गया सर, प्रोडक्ट ऑफ जीरो भी वेरीफाई हो गया। आ गया सर समझ में? मैंने बोला पक्का? बोले हाँ सर बहुत ही अच्छे तरीके से आ गया हमको ये चीजें समझ में। ठीक है, अब अगर आ ही गया है तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है सर, एक बार सर हम इसका स्क्रीनशॉट ले लें क्या? मैंने बोला जल्दी थोड़ा ले लो तो फिर हम आगे क्वेश्चंस की ओर बढ़े। ठीक है सर, हो गया बढ़िया तरीके से सर चीजें समझ में आ रही हैं आज। मैंने बोला आज आ रही हैं या फिर रोज आती हैं? हाँ सर रोज आती हैं। आज सर ये वाले जो क्वेश्चंस है ना ये एकदम बढ़िया तरीके से समझ में आ रहे हैं। मैंने बोला बहुत अच्छी बात है, ये तो आपकी ही मेहनत है। अब समझते हैं हम लोग फोर्थ क्वेश्चन को। Four u square plus eight u. अच्छा थोड़ा अनोखा दिख रहा है ये क्वेश्चन, तो चलो इसको कर लेते हैं। एक मस्त सा पेन ले लेते हैं आप लोगों के लिए। ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन।
क्या बोल रहा है? बोल रहा है four u square plus eight u, four u square plus eight u. अब सर ये क्या सिस्टम है? मैंने बोला कंपेयर करो इसको a x square plus b x plus c के साथ। बोले सर ये लेकिन यहां पर तो u है। अरे तो अगर u square है तो वहां एक्स स्क्वायर होता था, अगर यहां u है तो वहां x होता था। ठीक है, तो इसको हम उसी के फॉर्मेट में बना देते हैं। लो a u square plus b u plus c. अच्छा सर एक कमी और है इसमें। मैंने बोला क्या? बोले सर देखो you square है, you square है, यू है, यू है, सर सी तो है ही नहीं। मैंने बोला लो लगा दिया सी। अब खुश हो? बोले पक्का खुश है सर, पक्का खुश है। चलो अब जैसे ही आप लोग खुश हुए तो मैंने आप लोगों के लिए एक सरप्राइज और दिया। अब ए की जगह पे हम लोगों ने क्या रख दिया? फोर रख दिया। बी की जगह पे कितना रख दिया? एट रख दिया। सी की जगह पे कितना रख दिया? जीरो रख दिया। रखेंगे ही सर, रखेंगे। ये जनरल फॉर्म हो गया ना सर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का। मैंने बोला हाँ। अब हमारे पास जो इक्वेशन थी हम उसको उठा लेते हैं और उससे बात कर लेते हैं personally. Four u square plus eight u. तो अपन इससे पर्सनली बात कर रहे हैं, देखना बात करने का तरीका। हाँ भैया क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, पहली बात तो आप अधूरे हो, और अधूरे इसलिए हो क्योंकि आपके पास सी नहीं है। बोले तो कांस्टेंट टर्म नहीं है। बोले अब मैं क्या कर सकता हूं यार, अब नहीं भेजा है मुझे भगवान ने, ऐसा ही बनाया है तो मैं क्या करूं। मैंने बोला ठीक है कोई दिक्कत नहीं, लेकिन बात यह है कि हम तो मल्टीप्लाई करते थे you x square के कोफिशिएंट को और कांस्टेंट टर्म को, पर यहां पर तो कांस्टेंट टर्म को हम जैसे ही मल्टीप्लाई करेंगे वहां पर तो वो जीरो मिल जाएगा। तो अब हम क्या करें क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल जी? तो बोले यार ट्राई तो करके देखो मुझे तोड़ने की। तो मैंने बोला ठीक है तोड़ने की कोशिश कर लेते हैं। जीरो है, ये फोर है, ये जीरो है, फोर जीरो जा जीरो। अब क्या मैं जीरो के प्राइम फैक्टर्स निकालूं और उससे एट बनाऊं, क्या करूं? अब आप ऐसे ही आए हैं तो क्या करूं बताओ। बोले यार कोई तो तरीका होगा ना मुझे सॉल्व करने का। मैंने बोला मुझे तो नजर नहीं आ रहा। अब आप आए ही इसी फॉर्मेट में हो, बड़े ही मॉडल बन के आए हो आप। देखो यार तरीका तो ढूंढो, तरीका तो ढूंढो। अब मैंने बोला कि मेरे पास तो सिर्फ एक ही तरीका बचा है इनको सॉल्व करने का, और वो है कि मैं इनमें से कॉमन निकाल लूं। अरे हाँ तुम लोग मेरे में से कॉमन निकाल तो सकते हो। अब क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल जी शांत रहिए क्योंकि अब हम आपको तोड़ने जा रहे हैं। ठीक है, यहां से हमारे पास क्या कॉमन आ गया, फोर you common आ गया। अंदर कितना बचा, यू बचा, प्लस फोर में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करें कि एट आए, सर टू, और यू तो ऑलरेडी अपने पास है। सर जब हम फोर you को बराबर में जीरो रखेंगे, क्योंकि सर दोनों को इक्वेट करना रहता है, इसको भी इक्वेट करना रहेगा और u plus two को भी इक्वेट करना रहेगा।
तो सर हमारे पास u की जो वैल्यू आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, जीरो अपॉन फोर। अब जीरो अपॉन फोर का क्या मतलब है भैया, जीरो अपॉन फोर का तो मतलब है जीरो। अब प्लस का टू जब राइट साइड में गया तो u की वैल्यू आ गई हमारे पास माइनस का टू, ठीक है। ये हो गया सर हमारे पास अल्फा और ये हो गया सर हमारे पास बीटा। अब अल्फा और बीटा की मदद से हमने क्या करा, हमने इसको सॉल्व करा। चलो सॉल्व करते हैं। अब सर सॉल्व में बचा क्या है, मैंने बोला अरे वेरीफाई करना है, ये जीरोस तो हमने फाइंड कर लिए, zeros of the quadratic polynomial are two और माइनस टू, लिख देता हूं यहां पर। Therefore zeros of the given quadratic polynomial are zero and minus two. Zero और माइनस टू पता चल गया। अब वेरिफिकेशन का प्रोसेस करते हैं। वेरिफिकेशन के प्रोसेस में हमको क्या करना पड़ेगा sir, sum of zero find करना पड़ेगा, सम ऑफ जीरोस फाइंड करने पड़ेंगे। अब सम ऑफ जीरोस को कैसे फाइंड करते हैं सर, अल्फा प्लस बीटा से। अल्फा प्लस बीटा कितना आ जाएगा सर हमारे पास, माइनस का बी बाय ए आ जाएगा, ठीक है सर। अब अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस का बी बाय ए आ गया। अल्फा कितना है, मैंने बोला अल्फा जीरो है, बीटा माइनस टू है, अल्फा जीरो बीटा माइनस टू बराबर माइनस लगाया, बी लिखा सर एट, ए लिखा सर हमने फोर, तो सर ये हमारे पास हो गया कितना, जीरो माइनस टू मतलब माइनस का टू बराबर फोर टू जा एट माइनस का two, simple sir, minus two बराबर माइनस टू आ तो गया सर हमारे पास, ठीक है। अब हमें क्या करना रहेगा, अब हमें करना रहेगा प्रोडक्ट ऑफ जीरोस को वेरीफाई। तो देखो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस बराबर अल्फा बीटा बराबर सी बाय ए। अब अगर हम लोग अल्फा बीटा की बात करें तो अल्फा हमारे पास है जीरो, बीटा हमारे पास है माइनस का टू, तो जीरो मल्टीप्लाई बाय माइनस का टू बराबर C by A. Sir C है हमारे पास जीरो और ए है हमारे पास फोर, तो जीरो बाय फोर। ध्यान रखना जब आप लोगों को क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल मिला था तब आप लोगों के पास ये जीरो नहीं था, तब आप लोगों के पास ये जीरो नहीं था, तो आपने सोचा यार मेरे पास तो सी ही नहीं है। अरे नहीं है वहां पर मतलब क्या है, जीरो है। अगर वो चीज है ही नहीं मतलब क्या है आपके पास, वो चीज जीरो है। और उसी का हमने फायदा उठाया और हमारे पास वैल्यूज आ गई। जीरो बराबर जीरो अपॉन फोर मतलब zero, simple. Sum of zeros हो गया माइनस टू बराबर माइनस टू, प्रोडक्ट ऑफ जीरो हो गया जीरो बराबर जीरो, हेंस वेरीफाइड। सिंपल है सर, बहुत ज्यादा सिंपल है और बहुत ज्यादा मजा आ रहा है सर ये करने में। ये करने में सर अब हमें बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है। मैंने बोला बहुत बढ़िया यार। चलो एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। ले लिया क्या स्क्रीनशॉट? थ्री टू वन ले लिया सर। अब सर आगे की बात करते हैं, ये हो गया sir fourth question. Sir fourth question भी हम लोगों को बड़े ही अच्छे तरीके से आ गया। अब सर फिफ्थ क्वेश्चन करते हैं। चलो t square minus fifteen, t square minus fifteen, आ जाओ भैया आपका टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन। क्या बोल रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन बोल रहा है सर फिफ्थ क्वेश्चन है टी स्क्वायर माइनस का फिफ्टीन। अब सर क्या करें? तो मैंने बोला अब आप लोग एक काम करो कि इसको कंपेयर करो A T square plus B T plus C से। बोले ठीक है सर। सर टी स्क्वायर तो यहां पर अवेलेबल है और सर ए हमारे पास मिल जाएगा वन, लेकिन सर बी टी यहां पर नहीं है। मैंने बोला बी टी नहीं है इसका मतलब ये तो नहीं कि हम बी टी ला नहीं सकते, ला सकते हैं। अब सर इसी को थोड़ा ध्यान से यहां पर देखो, टी स्क्वायर है, मैंने बोला है सर बी टी नहीं है तो सर जीरो टी लिख दूं क्या? मैंने बोला अरे जीरो टी क्यों लिख रहे हो, एक टी तो पड़ गया। बोले सर जीरो का मल्टीप्लाई जब टी के साथ होगा तो आना तो सर जीरो ही है। मैंने बोला हाँ हाँ। और सर माइनस का फिफ्टीन लो एज इट इज लगा दिया। सर अब इसमें क्या फर्क पड़ा? मैंने बोला जीरो टी का फर्क पड़ा। बोले नहीं सर जीरो टी का कोई फर्क ही नहीं पड़ा क्योंकि जीरो इंटू टी तो जीरो ही हो गया। जीरो को लिखो चाहे ना लिखो, बात यही है सर, ये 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 ये। अच्छा सर मैं ये लिखूं या ये लिखूं? सर अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो सर अस्सी नब्बे सर क्यों अक्कड़ बक्कड़ करना, दोनों सेम है सर, दोनों सेम है। जीरो इंटू टी जीरो मतलब सर कुछ नहीं है वहां पे, और कुछ नहीं है मतलब टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन ही है आपके पास। अच्छा सर मान लीजिए आपके सर आपके पास पंद्रह रुपए, मैंने बोला ठीक है पंद्रह रुपए मान लेता हूं। बोले पंद्रह रुपए और जीरो रुपए मतलब आपके पास दो बार पैसे हैं क्या? मैंने बोला नहीं एक ही बार है, पंद्रह रुपए। अच्छा ऐसा था क्या, अरे पहले बताते ना, थैंक यू सो मच। तो समझ गए कि हमारे पास जो ए है वो है हमारे पास वन, और हमारे पास बी है ही नहीं क्योंकि वो जीरो है, और सी है हमारे पास माइनस का फिफ्टीन। ठीक है ठीक है। अब उठाते हैं इस इक्वेशन को टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन को। अब सर क्या करें, अब सर ना तो इसमें से ऐसा जैसे four u square plus eight u में होता था कि कुछ कॉमन आ रहा था, इसमें तो कॉमन ही नहीं है। अब सर ऐसा क्या करें हम लोग इसमें जो ये सॉल्व हो जाए? सर डायरेक्टली बस एक ही ऑप्शन बच रहा है कि भैया जीरो के इक्वेट करो, इसको यहां लेके आ जाओ और टी स्क्वायर की टी की वैल्यू निकाल लो। टी की वैल्यू आ जाएगी रूट में प्लस माइनस फिफ्टीन। लेकिन सर ऐसा नहीं कर सकते ना। मैंने बोला क्यों? बोले सर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है बोला है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन थोड़ी ना बोला है। मैंने बोला गुड, वेरी गुड। अगर जीरो लगा के सॉल्व करोगे मतलब आपने मदद ली किसकी, क्वाड्रेटिक इक्वेशन की। लेकिन यहां पर तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बोला है ना। हाँ सर समझ गए सर। अब अगर आप इसको समझ गए तो और बात को समझो। यहां पर हो जाएगा ये t square minus root fifteen का होल स्क्वायर। सर ये रूट फिफ्टीन का होल स्क्वायर क्यों? मैंने बोला कि अगर आप लोग रूट ऑफ ए का होल स्क्वायर करते हो तो आपको तो वहां पर ए ही मिलता है। बोले मैं नहीं मानता। मैंने बोला मानना पड़ेगा, देखो जरा सर रूट ए का स्क्वायर मतलब root a into root a. Sir root a into root a हो जाएगा हमारे पास रूट ए इंटू ए। और सर अगर रूट के अंदर में दो बार ए है तो सर बाहर निकलने के बाद तो वो ए ही बचेगा। मैंने बोला बहुत बढ़िया, बहुत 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 ज्यादा बढ़िया, समझ रहे हो तुम लोग तो बात को। मतलब क्या sir a square minus b square लगेगा अपने पास। अच्छा सर इसमें और इसमें पक्का कोई फर्क नहीं है ना? मैंने बोला भैया रूट ऑफ फिफ्टीन का स्क्वायर मतलब फिफ्टीन ही तो होगा ना। बोले हाँ सर फिफ्टीन ही होगा। अब अगर वो फिफ्टीन हो गया तो अब हम आगे की बात कर लेते हैं। सर यहां पर बाय अप्लाइंग आइडेंटिटी कौन सी वाली? A square minus B square. तो क्या हो जाता है? A plus B A minus B. ठीक है सर, उस हिसाब से टी का स्क्वायर माइनस रूट फिफ्टीन का स्क्वायर, तो सर ये हो जाएगा हमारे पास। सर देखो सर इसको एक बार हम लोग ना ऐसे लिख दें क्या? मैंने बोला कैसे? बोले सर देखो हमें ना थोड़ा डर लगता है तो हम एक काम करते हैं सर, पहले कॉपी करते हैं, उसके बाद सर यहाँ पेस्ट करते हैं। मैंने बोला अरे करना क्या चाह रहे हो पहले बताओ तो। बोले अरे रुक जाइए सर बताते हैं। अरे बताओ जल्दी से। बोले सर देखो सर ए मतलब आपके पास टी है। मैंने बोला हाँ टी है, ठीक है सर, टी प्लस और टी माइनस, ठीक है सर। मैंने बोला अभी भी मुझे समझ में नहीं आया क्या करना चाह रहे हो। सर बी कितना है आपके पास? बी है रूट फिफ्टीन, तो ठीक है sir root fifteen root fifteen, ठीक है सर। सर समझ गया मैं। Sir A square minus B square को आपने t plus root fifteen t minus root fifteen लिखोगे? मैंने बोला हाँ। बोले अच्छा ठीक है सर समझ गया। सर आइडेंटिटी की मदद लोगे? मैंने बोला हाँ ना, आइडेंटिटी की मदद लूंगा तभी तो लिखा, ये लिखा ना बाय अप्लाइंग आइडेंटिटी, ठीक है सर। तो सर ये वाली आइडेंटिटी के लिए आपने A square minus B square लगाया, तो आपके पास आया sir a plus root fifteen और sir t minus root fifteen, square नहीं सर। फिर सर आप दोनों को इक्वेट करोगे क्या जीरो के साथ? मैंने बोला हाँ, वही जो करते हुए आ रहे हैं वही करेंगे। अच्छा सर समझ रहा हूं सर धीरे धीरे मैं। T plus root fifteen बराबर जीरो और sir t minus root fifteen बराबर जीरो, तो सर ये रूट फिफ्टीन प्लस का चले आएगा राइट साइड में, हो जाएगा सर t बराबर माइनस का रूट फिफ्टीन और सर ये हो जाएगा t बराबर प्लस का रूट फिफ्टीन। ठीक है सर। सर ये भी समझ में आ गया और सर ये भी समझ में आ गया। सर अब आप इसको अल्फा बोल दोगे है ना सर, किशोर सर? हाँ मैंने बोला अल्फा बोल दूंगा। और सर इसको आप बीटा बोल दोगे? मैंने बोला हाँ बीटा बोल दूंगा। ठीक है सर। सर जब तक हम वीडियो को लाइक करते हैं तब तक सर आप हमें ये बताइए कि सर अब ये आगे कैसे होगा। हम लाइक करके आ रहे हैं सर। मैंने बोला ठीक है लाइक कर दो वीडियो को, फिर बात मैं बताता हूं कि कैसे होगा। चल आ गए लाइक करके? मैंने बोला हाँ सर आ गए लाइक करके। अब आप सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरो कैलकुलेट करना सिखा दीजिए। मैंने बोला ठीक है सिखा देता हूं। देखो सम ऑफ जीरोस लिखना, अच्छा यहां पर नीचे लिख सकते हो आप लोग therefore the zeros of the quadratic polynomial are या zeros of the given polynomial are आपका क्या, माइनस का रूट फिफ्टीन और प्लस का रूट फिफ्टीन। तो सम ऑफ जीरोस यहां पर हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं और सम ऑफ जीरोस हमारे पास हो जाते हैं अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस का बी बाय ए। अल्फा है सर हमारे पास माइनस का रूट फिफ्टीन और सर बीटा है हमारे पास प्लस का रूट फिफ्टीन बराबर माइनस बी कितना है सर, मैंने बोला बी है हमारे पास जीरो और ए कितना है, बोले सर वन। तो सर यहां से क्या हो जाएगा सर, माइनस का रूट फिफ्टीन और प्लस का रूट फिफ्टीन तो टाटा बाय बाय हो जाएंगे। मैंने बोला क्यों, अरे सर एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, जीरो हो जाएगा। मैंने बोला ठीक है सर, जीरो बराबर जीरो और सर बन गया मैं हीरो। मैंने बोला अभी कहां, अभी तो प्रोडक्ट भी फाइंड करना है। बोले ठीक है सर, प्रोडक्ट फाइंड करने के बाद मैं बन जाऊंगा हीरो। तो चलो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस फाइंड करते हैं। प्रोडक्ट ऑफ जीरोस में हमारे पास हो जाएगा अल्फा बीटा बराबर सी बाय ए। अब सर अल्फा इंटू बीटा करना पड़ेगा, मतलब सर माइनस का रूट फिफ्टीन का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सर रूट फिफ्टीन के साथ, और सर हमारे पास आ जाएगा सी बाय ए। सी है सर हमारे पास माइनस का फिफ्टीन और सर ए है हमारे पास वन। ठीक है सर, चल जाएगा, समझ गए sir. Root fifteen root fifteen कितना हो जाएगा हमारे पास, फिफ्टीन हो जाएगा सर। कितना हो जाएगा, फिफ्टीन, माइनस में होगा सर लेकिन बरोबर माइनस का रूट फिफ्टीन, नहीं सर फिफ्टीन फिफ्टीन क्यों, मैंने बोला सर रूट फिफ्टीन और रूट फिफ्टीन तो अब कितना हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा, है ना। रूट ए का होल स्क्वायर मतलब कितना, ए। सर नहीं आ रहा समझ में। मैंने बोला यहां पर समझोगे क्या, छोटी सी जगह बनाए आपके लिए। मैंने बोला हाँ सर छोटी सी जगह बनाओ। ओह ये क्या बन रहा है सर, मैंने बोला घबराओ मत, इसके अंदर अपन कॉलर नहीं कर रहे, यहां पर समझो। बोले वाह सर ये आपने बहुत बढ़िया बनाया, अब क्या बना बताना चाह रहे हो आप। मैंने बोला यहां पर अगर आपके पास root A multiply by root A है तो आप लोग उसको रूट ए का होल स्क्वायर बोलोगे क्या, बोले बोलेंगे। जब आप इसको रूट ए का होल स्क्वायर बोलोगे मतलब आप इसको क्या बोलोगे, ए बोलोगे, क्योंकि स्क्वायर से रूट तो क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। बोले सर लेकिन कैसे, तो मैंने बोला ऐसे कि जब अगर आपके पास रूट फिफ्टीन इंटू रूट फिफ्टीन हुआ तो चलो इसको भी हटाओ, इसका मतलब हुआ हमारे पास रूट में ए मल्टीप्लाई बाय ए, और अगर ए है तो ये हो जाएगा हमारे पास एक ए। सर रूट में अगर पेयर होते हैं तो उसका एक नंबर बाहर आ जाता है। मैंने बोला ठीक है। उसी हिसाब से यहां पर root fifteen multiply by root fifteen अगर था तो इसका हम लोगों ने होल रूट लगाया और फिफ्टीन मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन हो गया, तो सर इसका एक नंबर फिफ्टीन बाहर आ जाएगा। हाँ सर ये हुआ है क्या यहां पर? मैंने बोला हाँ यही तो हुआ है। बोले ठीक है सर, समझ गए सर, ठीक है। तो सर यहां पर ये क्या हो गया सर, हेंस वेरीफाइड, ठीक है क्या? बोले नहीं सर अभी तो एक चीज रह गई। मैंने बोला क्या? अरे सर वो स्टार लगा रहे हो ना, बहुत अच्छा लग रहा है। मैंने बोला ठीक है लगा देता हूं स्टार आपका, देख लो एक बार, एक बार अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। ले लिया स्क्रीनशॉट, आगे बढ़ सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं सर। चलो अब ये हो जाने के बाद हमारे पास ये क्वेश्चन भी क्या हो गया, खत्म हो गया। अब बचता है हमारे पास लास्ट क्वेश्चन। तो लास्ट क्वेश्चन को हम लोग समझते हैं, three x square minus x minus four, है ना, ठीक है। क्या क्वेश्चन है अब हमारे पास, थ्री एक्स स्क्वायर, आखिरी question, three x square minus x minus four. थोड़ा सा आपका इधर शिफ्ट कर देता हूं मैं क्वेश्चन, ताकि आप लोगों से भी मेरी चर्चा बनी रहे, ठीक है सर। अभी अपने को सर इसको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, ना तो सर कुछ लगाने की जरूरत है, क्योंकि भरपूर क्वेश्चन दिख रहा है ये। मैंने बोला भरपूर मतलब? बोले सर भरपूर बोले तो सही लग रहा है सर क्वेश्चन, और कुछ नहीं है। यही बोलना चाह रहे थे कि sir a x square minus b x plus c के फॉर्म में ही दिख रहा है सर ये। मैंने बोला ठीक है, तो a x square plus b x plus c, यही बोल रहे हो? बोले हाँ यही बोल रहे हैं सर। ए हो जाएगा उस हिसाब से हमारे पास थ्री, बी हो जाएगा सर हमारे पास माइनस का वन, और सर सी हो जाएगा हमारे पास माइनस का फोर। सर उस हिसाब से अगर हम लोग यहां पर अपना क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल दोबारा लिखें तो देखो sir three x square minus x minus four, Sir three multiply by four, sir three four जा कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा सर। अब सर जैसे ही हमारे पास थ्री फोर जा ट्वेल्व हुआ तो ट्वेल्व के हमको निकालने पड़ेंगे सर प्राइम फैक्टर्स, टू सिक्स जा, टू थ्री जा और थ्री वन जा। अब ध्यान से समझना, टू टू जा फोर, फोर माइनस थ्री, sir four और थ्री से वन पक्का आता है, लेकिन सर अपने को लेना क्या पड़ेगा यहां पर, सर यहां पर अपने को लेना पड़ेगा माइनस फोर प्लस थ्री, क्योंकि माइनस फोर प्लस थ्री की मदद से क्या आएगा यहां पर, माइनस फोर प्लस थ्री की मदद से यहां पर माइनस का बनाएगा। ठीक है सर, तो वैसे ही काम कर लेते हैं। मैंने बोला ठीक है वैसे काम कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो टू टू जा फोर हो जाएगा, फोर और थ्री आपको कितना दे देगा, वन दे देगा। बोले ठीक है सर, वन लेके आते हैं। देखो यहां पर आप लोगों ने लिखा थ्री एक्स स्क्वायर, माइनस का माइनस लगाया, वन चाहिए अब आपको, तो फोर माइनस थ्री से आप लोग कितना लेके आओगे, वन लेके आ जाओगे। एक्स को आप लोगों ने लगा दिया, माइनस का फोर एज इट इज लगा दिया। बोले ठीक है सर, सर एक बार चेक कर ले, मैंने बोला कर लो। माइनस का माइनस लगा, four minus three one, x का एक्स, ठीक है सर सही, आप तो चलो आगे। ये हो गया हमारे पास कितना, ये हो गया sir three x square minus four x minus minus plus three x minus का फोर एज इट इज. ठीक है सर, अब अगर हम लोग ध्यान दें minus four x plus three x minus x आ रहा है, मतलब हम तो सही जा रहे हैं, बिल्कुल सही जा रहे हो। अब सर इधर से x कॉमन आ रहा है, निकाल ले। मैंने बोला इसलिए तो हमने इसको सेट किया है ताकि हम लोग कॉमन निकाल सकें। ठीक है सर, सर x आया कॉमन, अब बचा सर हमारे पास थ्री एक्स माइनस का फोर। ठीक है सर, इसमें से क्या कॉमन आ रहा है, मैंने बोला वन कॉमन आ रहा है। बोले कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा सर, मैंने बोला तभी तो वन कॉमन आ रहा है। ठीक है सर, थ्री एक्स माइनस फोर। अब आप लोग ये सोचो क्या हम इसी स्टेप पे सही हैं? बोले सही है sir, three x minus four, three x minus four. तो सर हमारे पास क्या आ जाएगा, तो सर ये थ्री एक्स माइनस फोर जब हम लोगों ने कॉमन निकाला तो सर आ जाएगा हमारे पास एक्स प्लस वन अंदर बचेगा। ठीक है, अब सर यहां से हम आपको क्या निकाल के दे रहे हैं, एक्स की वैल्यूज निकाल के दे रहे हैं। मैंने बोला बहुत बढ़िया, ये तालियां आपके लिए ही बज रही हैं, एक्स की वैल्यूज निकाल के दो। ठीक है सर, इसके जीरोस हम लोगों ने निकाले। सर इसके जीरोस जब हम लोगों ने निकाले तो सर हमें पता चला कि सर इसके जीरोस भी वैसे ही निकलेंगे, three x minus four बरोबर जीरो और सर x प्लस वन बरोबर जीरो। ठीक है सर। सर माइनस का फोर जब राइट साइड में जाएगा तो सर ये हो जाएगा फोर और x आ जाएगा सर हमारा फोर बाय थ्री। ठीक है, प्लस का वन सर राइट साइड में जाएगा तो x आ जाएगा माइनस का वन। सर ये हो जाएगा हमारे पास अल्फा और ये हो जाएगा सर हमारे पास बीटा। ठीक है सर, ये अल्फा और ये बीटा होने के बाद हम लोग सर एक चीज लिख देंगे कि therefore the zeros of the quadratic polynomial are या zeros of the given polynomial are four by three and minus one. ये चीज लिखने के बाद फिर हम लोग क्या लिखेंगे, अब हम लोग वेरीफाई करेंगे, क्योंकि अब हमारा काम कौन सा शुरू हो जाएगा, वेरीफाई करने वाला, relationship between the zeros and the coefficient वाला। अब वेरीफाई जब हम लोग करेंगे तो यहां पर लिखेंगे सम ऑफ जीरोस को। सम ऑफ जीरोस बराबर अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस का बी बाय ए। ठीक है, अल्फा है सर फोर बाय थ्री, मैंने बोला ठीक है alpha four by three plus beta है सर हमारे पास माइनस का वन बराबर माइनस बी कितना है सर हमारे पास माइनस का वन और सर ए कितना है हमारे पास थ्री। सर यहां से जब हम लोगों ने एलसीएम फाइंड किया तो एलसीएम से पहले सर हम इसको माइनस कर देंगे, ये हो जाएगा sir four by three minus one upon one is equals to sir ये माइनस माइनस प्लस होके वन बाय थ्री। सर जब हम इसका एलसीएम कंप्लीट करेंगे तो फोर वन जा फोर माइनस थ्री वन जा three upon three is equals to one by three. Sir four minus three आ जाएगा हमारे पास वन अपॉन थ्री बराबर वन अपॉन थ्री। ठीक है, अब ध्यान से समझो, ये हो गई बात खत्म। अब हम लोग करेंगे प्रोडक्ट ऑफ जीरोस पे काम। प्रोडक्ट ऑफ जीरोस मतलब अल्फा बीटा बराबर सी बाय ए। अब सर अल्फा बीटा कितना है हमारे पास, अल्फा है sir four by three multiply by beta कितना है सर हमारे पास माइनस का वन बराबर सी बाय ए। सी है सर हमारे पास माइनस का फोर और सर ए है हमारे पास थ्री। तो सर ये हो जाएगा हमारे पास फोर बाय थ्री जब माइनस वन से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस का फोर बाय थ्री बराबर आ जाएगा सर माइनस के फोर बाय थ्री से। और सर ये चीज है देखो हम लोगों ने प्रूफ कर ली, मैंने बोला बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अब हम लोग यहां पर एक चीज छोड़ देते हैं जो है हमारा फेवरेट स्टार।
है ना, ठीक है, देख लो एक बार जल्दी से। तो यहाँ पर ये ऐसे क्वेश्चन हम लोगों ने छह के छह पूरे कवर अप कर लिए। स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लो थोड़ा जल्दी। हो गया, हो गया काम बढ़िया तरीके से हो गया सर। तो ऐसे हम लोगों ने यहाँ पर कौन कौन से क्वेश्चन देख लिए, मैं आपको एक बार पूरे अच्छे तरीके से क्वेश्चन बता देता हूं। हम लोगों ने सबसे पहले क्या देखा, हम लोगों ने सबसे पहले थोड़ा सा रिवीजन किया। थोड़ा सा रिवीजन करने के बाद अपने को जो मेन पता करना था चीजें वो ये थी कि भैया सम ऑफ जीरोस, कि भैया जो सम ऑफ जीरोस था वो इतना होता है, ठीक है सर, और जो प्रोडक्ट ऑफ जीरो वो इतना होता है। और सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरो फाइंड करने के बाद हम लोग उतर गए हमारे क्वेश्चंस पे। पहला क्वेश्चन देखा तो वेरीफाई था सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, ठीक है। जब दूसरा क्वेश्चन देखा तो दूसरा क्वेश्चन था ये, हम लोगों ने इसको भी वेरीफाई कर डाला। दूसरा क्वेश्चन देखने के बाद जब हम लोगों ने तीसरा क्वेश्चन देखा तो हम लोगों ने इसको भी वेरीफाई कर डाला, है ना। सेवन बाय सिक्स बराबर seven by six minus one by two बराबर minus one by two. Verify क्या कर रहे हैं, सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरो। अब सर ये करने के बाद फिर हम लोग सर ये वाले क्वेश्चन में आए तो हमें सर इसमें सी ही नहीं मिला, कांस्टेंट ही नहीं मिला, तो हम लोगों ने कांस्टेंट लगाया जीरो, वो लगा सकते हैं। जीरो को तो आप कहीं पर भी लगा सकते हो जहां पर आपको किसी चीज की कमी पड़ रही है तो, ठीक है sir. Sir sum of zeros और प्रोडक्ट ऑफ जीरो हमारे पास आ गया। अब सर उसके बाद हम लोगों ने सेवेंथ क्वेश्चन मतलब फिफ्थ क्वेश्चन देखा। फिफ्थ क्वेश्चन में सर हमारे पास क्या नहीं था, बी नहीं था, तो सर हमने यहां पर क्या कर दिया, बी लगा दिया। बी लगा दिया ना हम लोगों ने यहां पर, हाँ सर लगा दिया सर, जीरो टी लगा दिया। फिर उसके बाद हम लोगों ने आखिरी क्वेश्चन देखा तो आखिरी क्वेश्चन में भी हम लोगों ने सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरो को वेरीफाई कर दिया। तो ऐसे करके हमारे पास क्या हो गया था, ऐसे करके हमारे पास पूरे के पूरे क्वेश्चंस हो गए, पूरे के पूरे छह के छह क्वेश्चंस हो गए। तो ये छह के छह क्वेश्चंस पूरे आप लोगों के क्या हो गए भैया, कंप्लीट हो गए, कंप्लीटेड बहुत ही बढ़िया तरीके से, ठीक है सर। सर ये तो कंप्लीट हो गया, लेकिन सर जो सेकंड क्वेश्चन है उसका क्या? तो आज का तो ये कंप्लीट हो गया ना, आप लोगों को समझ में आए ना आज के पूरे छह के छह क्वेश्चन? हाँ सर एकदम बढ़िया तरीके से समझ में आए सर। सर वैसे ये क्वेश्चन आते हैं क्या एग्जाम में? बिल्कुल आते हैं, बिल्कुल आते हैं एग्जाम्स में, तो हमें करना पड़ेगा ऐसे क्वेश्चंस। समझ रहे हो बात को? पक्का? ठीक है। तो जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि Magnet Brains प्रोवाइड करता है आप लोगों का 100% क्वालिटी और फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। अगर मैं बात करूं हमारे कुछ टॉप कोर्सेज जो कि इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम में अवेलेबल है, जो कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, साथ ही साथ वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। आप लोग हमारा YouTube channel Magnet Brains subscribe कर दीजिए अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। आप लोग Magnet Brains यूट्यूब पे डाल दीजिएगा, है ना, और आ जाएगा हमारा चैनल जिसमें कि आप लोगों को मिल जाएगी प्लेलिस्ट। प्लेलिस्ट में चले जाइएगा, वहां पर सारे ही क्लासेस के सारे ही सब्जेक्ट्स के कंटेंट भरपूर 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 हाई क्वालिटी के साथ अवेलेबल है। ठीक है सर, हम आपका ऐप भी डाउनलोड कर लेंगे किशोर सर, ठीक है, मेरा नहीं है, Magnet Brains का है सर। वेबसाइट भी विजिट कर लेंगे, लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देंगे, और साथ ही साथ हम ज्वाइन भी हो जाएंगे Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे। और अगर हमको E-Notes या ई बुक्स अवेल करनी रहेंगी तो हमें मालूम है हमेशा की तरह कि लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, हम वहां से जाके अवेल कर लेंगे। तो बच्चों आज के सेशन में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखें और हमेशा की तरह पढ़ाई करते रहें। Bye bye.